जी।
कौन से क्लास में?
B. Com सेकेंड ईयर हो चुका।
आप B. Com के छात्रा है।
जी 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 हाँ मैं B.
B. Com की? B. Com में पढ़ाई करती
Com की स्टूडेंट। लड़कियाँ इंडिपेंडेंट रहती है, उनको इंडिपेंडेंट रहना पसंद है, सिंगल पर्सन रहना पसंद है।
सिंगल से जीवन नहीं चलता है।
वो आगे का आगे देखा जाए। वो अश्लील नहीं इसलिए बोलते ताकि आपके चेहरे पे हँसी रहे, इसीलिए वो बोलते हैं।
अच्छा इसलिए बोलते हैं।
जी।
आप भी आप भी उसमें हाँ में हाँ मिला देती हैं।
जी। एजुकेशन कोई नहीं पूछता है और ना आपकी काबिलियत देखी जाएगी, आपके अंदर पैसे कितने हैं, घूस कितना है, ये लोग लेंगे, लेकिन वहाँ पे जॉब आपको करनी ये हँसते मुस्कुराते और मेरे साथ रहें और बस और कुछ नहीं चाहती हूँ आप लोग से, बस आप लोग का सपोर्ट और प्यार चाहिए और फिर तो भगवान ऊपर वाले देख रहे हैं, आगे बढ़ाते रहेंगे। नमस्कार प्रणाम, मैं हूँ रानी। तो न्यूज़ 24 बिहार की तरफ से जितने दर्शक और भोजपुरी समाज के लोग मुझे देख रहे हैं उनको गोड़ छू के प्रणाम करना चाहती हूँ।
अच्छा रानी एक बात बताइए आपको अभियंता के साथ आप उसमें शुद्ध भोजपुरी भी बोलती नज़र आती हैं।
जी। जी जी।
आप बॉम्बे की रहने वाली हैं कैसे बोल लेती हैं?
जी। जी एक्चुअली जितना भोजपुरी मैंने बोलना सीखा बचपन से तो नहीं आता था, लेकिन बिहार की मिट्टी और बिहार का समाज ऐसा है, जब हम यहाँ पे आए हमको कुछ नहीं आता था, लेकिन जब हम यहाँ पे आए, यहाँ के बैकग्राउंड में ढलने लगे, यहाँ के सराउंडिंग में हम लोगों से भाषा सीखने लगे, पूछते थे कि इसका मतलब क्या होता है, ये भाषा कैसे बोलते हैं, इसका मतलब क्या होता है, गाना भी नहीं आता था, वो भी समझ नहीं आता था, लेकिन तो भी हम पूछ पूछ के स्टार्टिंग अपना किए। उसके बाद धीरे धीरे मतलब जब इसमें इम्प्रूवमेंट हो गया मेरा तो हम अभियंता जी से मिले और भी बहुत सारे स्टेज शो सिंगर लोग के साथ करने लगे, खेसारी जी के साथ भी मैंने किया और मतलब इनके प्रदुमन परदेसी हो गए, अभियंता जी हो गए, बहुत लोग के साथ मैंने स्टेज शो किया। धीरे धीरे सीखती गई और आज जो सीखी सीखी हूँ वो आज यहाँ पे सामने हूँ। बट जब टाइम मिलता है तो मैं अपनी एजुकेशन भी कंप्लीट करती हूँ ताकि मैं आगे जाके कुछ कर पाऊँ, क्योंकि लाइफ टाइम मुझे ऐसा है कि मैं ये लाइन है जो मेरा है, लेकिन आगे भी जाके मैं अपने नाम कुछ करूँ कि लोग मुझे पहचानें कि डांसर के बावजूद भी ये कुछ आगे कर कर चुकी है।
आप पढ़ाई करती हैं?
जी।
कौन से क्लास में?
B. Com सेकेंड ईयर हो चुका।
आप B. Com के छात्रा है।
जी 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 हाँ मैं B.
B. Com की? B. Com में पढ़ाई करती हैं।
Com की स्टूडेंट हूँ, मार्केटिंग लाइन से हूँ और नेक्स्ट ईयर मेरा थर्ड ईयर का एडमिशन स्टार्ट हो जाएगा।
आप मार्केटिंग की में पढ़ाई करती हैं B.
जी जी।
Com की छात्रा होती है जब भी B. Com की नाम लिया जाता है तो एक हायर एजुकेशन कहा जाता है इसको।
जी।
और उसमें आप पढ़ाई करती हैं उसके बाद भी ऑर्केस्ट्रा में डांस करती हैं।
एक्चुअली अब लाइफ ऐसी है, बैकग्राउंड जिसका ठीक ना हो और मिडिल क्लास फैमिली से हूँ, मुंबई में से आई हूँ मैं, तो मुंबई का जैसा सराउंडिंग है वहाँ पे लोग ऐसा है कि एजुकेशन कोई नहीं पूछता है और ना आपकी काबिलियत देखी जाएगी, आपके अंदर पैसे कितने हैं, घूस कितना है, ये लोग लेंगे, लेकिन वहाँ पे जॉब आपको कोई नहीं देगा। जॉब देगा भी दस हज़ार पंद्रह हज़ार, उससे ज़्यादा आपको कोई नहीं देगा।
जी।
एजुकेशन की मान्यता वहाँ है ही नहीं। तो इस वजह से मैं दिल्ली चली गई। दिल्ली में असिस्टेंट का जॉब मैंने वन ईयर किया, उसके बाद घर में ट्यूशन भी पढ़ाती थी, फिर भी मेरा फैमिली बैकग्राउंड ठीक नहीं हो पाया, जिसके चलते मैं मुझे कांटेक्ट हुआ यहाँ पे लोग से, तो मैं बिहार आ गई। बिहार आने के बाद मैंने जब यहाँ पे अपनी जर्नी स्टार्ट की, यहाँ पे लोगों मैंने देखा मेरी फैमिली को आराम है इस चीज़ से, मेरी फैमिली फ्री रह रही है कि मेरी बेटी कुछ कर रही है जिसके चलते हम लोग का घर चल पा रहा है, बस उतने के चलते हम इस लाइन में रहने लगे। लेकिन ये नहीं पता था कि हम कभी इतना आगे जाएंगे और इतना अचीव कर पाएंगे। ये मेरे फैंस, मेरे पब्लिक की देन है कि आज हम यहाँ हैं। बस मैं उन लोग के चलते ही जो हूँ आज हूँ।
अच्छा, एक स्टूडेंट कहा जाता है student life is gold, student life is the gold life.
हाँ जी ji हाँ।
कहने का मतलब है उस लाइन में छोड़ करके आप ऑर्केस्ट्रा में डांस करती हैं तो आपको ऐसा अंदर से फीलिंग नहीं आता है कि काश हमारा बैकग्राउंड अच्छा होता, हमारे माता पिता अच्छा हमको पढ़ाते, एजुकेशन देते तो हम उस कॉलेज में रह कर के पढ़ते हैं। हालांकि आप स्ट्रगल कर रही हैं और स्ट्रगल के दौरान जो भी पैसा होता है उससे आप शायद स्टडी करती हैं।
एक्चुअली देखिए, फैमिली सपोर्ट जब तक नहीं होता है, एक नींव जब तक नहीं रहेगी, वो घर खड़ा नहीं होगा। वही चीज़ है मेरे साथ भी कि मेरी फैमिली सपोर्ट मेरे साथ नहीं है, क्योंकि मैं आगे एजुकेशन करना चाहती थी, लेकिन फैमिली का ये था कि नहीं बारहवीं कर लिए हो, अब घर में रहो, अब कहीं नहीं जाना है, अब आगे जो है फैमिली स्टार्टिंग करने के बारे में सोचो। तो मैं ऐसा नहीं चाहती थी, मैं चाहती थी कि मैं खुद के बल पे कुछ करूँ और आगे कुछ अपना नाम करूँ। तो इस वजह से अगर फैमिली सपोर्ट रहता तो आज मैं यहाँ नहीं होती, लेकिन नहीं है तो इस वजह से स्ट्रगल करना पड़ रहा है और अपने एजुकेशन को आगे जारी करना पड़ रहा है। लेकिन मैं अपनी एजुकेशन कभी नहीं छोड़ूंगी और जो आगे करना चाहती हूँ उसको ठान कर करूँगी तो करूँगी।
अच्छा, एक बात बताइए, जो एजुकेशन है, जो आपकी मार्केटिंग है और ये जो मार्केटिंग है जिसमें आप डांस करती है, ये भी एक मार्केटिंग ही है, उसमें और इसमें क्या अंतर पाती हैं आप?
जी हाँ हाँ। बहुत अंतर है। वो जो है वो हम पढ़ के सीखते हैं और ये जो है हम उस चीज़ को अपनी लाइफ में अपने इस पे करके चलते हैं, क्योंकि एक पढ़ी हुई चीज़ और एक अनुभव वाली चीज़ वो अलग होती है। वो मैंने यहाँ पे आके देखा कि एक किस तरह लोग यहाँ के ऑर्केस्ट्रा लाइन या एक लड़की को किस तरह देखते हैं कि नहीं इनको पढ़ाना नहीं है, इनको ये नहीं करना है, उनको वो नहीं करना है, कोई फ्रीडम नहीं होती है। और यहाँ पे लोग बोलते हैं कि एजुकेशन ज़्यादा मत करो, आपके हस्बैंड क्या बोलेंगे, फैमिली क्या बोलेगी, बैकग्राउंड क्या बोलेंगे। यहाँ पे अलग लाइफ है। वो चीज़ मैंने यहाँ सीखा, देखा। फिर मैंने बोला कि नहीं, अगर मैं इस लाइन में हूँ तो इस लाइन में रहकर भी मैं क्या कर सकती हूँ, तो जो लोग लड़कियाँ घर रह रही हैं वो लोग भी आगे क्या कर सकती हैं।
मैडम मेरा सवाल ये है कि आप पढ़ती हैं, अच्छी बात है, आप पढ़िए, लेकिन ये एक दलदल है, कहा जाता है कि ये दलदल है, इस दलदल से आप निकल पाइएगा?
जी।
हो सकता है कि आपका एमबीए कंप्लीट हो, आपका मार्केटिंग का जॉब भी लग जाए, तो क्या ये जो माहौल है, ये जो दलदल वाली माहौल है, इसमें से आप उभर पाइएगा?
अब वो तो आगे पता लगेगा उभर पाएंगे या नहीं, लेकिन चाह तो यही रहेगी कि हम डांसिंग लाइन छोड़े भी तो ऐसी जगह पे छोड़े जहाँ पे हम कुछ बन जाए। अगर जैसे एक स्टेप होती है सीढ़ी चढ़ने की, अगर मैं उस स्टेप पे हूँ और आगे ऐसा हो जाएगा कि मुझे वैकेंसी लग जाए या मुझे कहीं इंटरव्यू के लिए बुला ले अच्छी जॉब के लिए, तो मैं ये छोड़ के अपना जॉब करना चाहूँगी, क्योंकि मैं ये चाहूँगी कि मैं मिसाल दिखाना चाहूँगी लड़कियों को कि आप लोग सब चीज़ कर सकते हो। ऐसा कोई नहीं है कि आप बुरे चीज़ कर रहे हो, कीचड़ उछल चुका है तो आप कुछ नहीं कर सकते, आपकी लाइफ ख़त्म हो गई है। आगे भी आप बहुत कुछ कर सकते हो।
अच्छा मैडम, ये मेरा सवाल ये है कि जब भी आप स्टेज पर जाती होंगी, एक नॉर्मल लाइफ होता है, एक, एक स्टूडेंट का जो लाइफ होता है, उसमें कहा जाता है बहुत ही मतलब सरल तरीके से लोग देखते हैं, लेकिन जब भी आप स्टेज पर पहुंचती हैं तो आपके साथ कई ऐसे बर्ताव किया जाता है जो कि गवारा नहीं लगता है।
जी। जी। जी।
तो आपको नहीं लगता है कि एक लड़की जो मैं इसके लिए बनी ही नहीं थी और इस दुनिया में आ गई, तो कैसा आपको फील होता है?
ऐसा कोई स्टेज नहीं है जहाँ पे ऐसा ना लगे कि अ, मतलब यहाँ पे मुझे नहीं होना चाहिए, मैं कहाँ से कहाँ आ गई। तो यहाँ का वो माहौल है, लोगों को कुछ बोल नहीं सकते, लेकिन अब क्या करें, अब जब इसमें उतर गए हैं तो अब लोगों का सहना पड़ता है। वो कहते हैं ना, एक कान से सुनो और एक से निकाल दो, बस आगे कुछ मत देखो।
अच्छा, एक एक बात मेरा ये भी रहेगा, बहुत लोग हैं, बहुत एजुकेशन है, हायर एजुकेशन लेकर के उसके बाद भी देखा जाता है कि वो भोजपुरी इंडस्ट्री में अच्छा खासा नाम कमा चुकी हैं।
जी।
आज जैसे अक्षरा सिंह है, वो भी पढ़ी लिखी हैं, एक्टर हैं वो।
जी। जी।
तो अगर आपको मौका मिले भोजपुरी इंडस्ट्री में एक्टर बनने का, तो आप एमबीए वाला क्लास चुनेंगी, जॉब चुनेंगी या एक्टर वाला दुनिया चुनेंगी?
हाँ। सबसे टफ क्वेश्चन पूछ लिया आपने। <laughs> आ, देखा जाए तो जिससे म- मतलब मैं बढ़ी हूँ आगे, लोगों ने मुझे पहचान दी है, तो मैं अपनी एक्ट्रेस लाइफ को आगे बढ़ाना चाहूँगी।
एक्ट्रेस बनेंगी।
जी। <laughs> मौका मिला तो।
कहीं ना कहीं आपके भी मन में ललसा है कि हम भी एक्ट्रेस बने।
बचपन से तो नहीं थी, मतलब एक था ना डांस करने का शौक था, उसके बाद यहाँ आ गए, जर्नी स्टार्ट हो गई।
हाँ।
तो अब ये है कि अब जब मैं आगे बढ़ चुकी हूँ, जब ऐसा कुछ आएगा मौका तो ज़रूर करूँगी।
तो स्टेज पे तो अच्छी एक्टिंग कर लेती हैं आप,
<laughs> जी, स्टेज की एक <laughs> जी एक्चुअली
काफ़ी काफ़ी ड्रामा भी कर लेती हैं।
एक दो करके
अच्छा एक एक मेरा सवाल रहेगा, जब भी आप अभियंता के साथ अ, अरविंद सिंह अभियंता के साथ आप काम करती हैं तो आ, उनका जो बिहेवियर होता है, बहुत सारे लोग कहते हैं कि ये अश्लील परोसते हैं और उसी के उन्हीं के साथ आप रहती हैं और उन्हीं के साथ वही अ, अश्लीलता आप भी फैलाती हैं।
जी। <laughs> ऐसी बात नहीं है, देखिए
आप एक एजुकेटेड पर्सन है तो आपको नहीं लगता?
वो भी एजुकेटेड पर्सन है, इंजीनियरिंग के वो टॉप क्लास में रह चुके हैं, पूसा से, दिल्ली पूसा से उन्होंने टॉप एट किया है।
बिल्कुल।
तो रही बात एजुकेशन या ये सबको हटा के अगर साइड देखा जाए
मतलब एक आलू सड़ेगा तो सबको सराना सरना चाहिए, आपके कहने का यही है।
नहीं नहीं नहीं, मेरा बोलने
तो आप तो उदाहरण दे रही हैं ना कि वो भी इंजीनियर हैं।
मेरा बोलने
आप इंजीनियर, वो भी इंजीनियर और आप एमबीए की छात्रा।
मेरा बोलने का मतलब ये है कि आजकल लोग अपनी लाइफ में बहुत बिज़ी रहते हैं, किसी ना किसी काम के चलते प्रेशर में, फैमिली प्रेशर या काम का प्रेशर या किसी ना किसी टेंशन में रहते हैं।
बिल्कुल।
ये जो लाइन है एंटरटेनिंग लाइन है, लोग आते हैं, ब्यास लोग, सिंगर लोग, जितने बड़े बड़े स्टार लोग हैं, ये लोग आप लोग को एंटरटेनमेंट करने आते हैं।
बिल्कुल।
जैसे कि पब्लिक अपनी सब चीज़ भूल के वो लोग आते हैं एक शो देखने के लिए कि आज चलना है इनके पास, आज वो आ रहे हैं, वो आ रहे हैं, तो वो लोग देखने आते हैं, तो अपनी टेंशन भूल के। इसीलिए जो सिंगर लोग या जो लोग ख़राब या जो मजाक करते हैं वो एक हंसने के तौर पे करते हैं, ऐसा कोई किसी से पर्सनल इशू, झगड़ा या तो वो कुछ तो बोलते नहीं हैं। रही बात अश्लीलता की, तो ऐसा कोई इंडस्ट्री में नहीं है जो अश्लील नहीं बोलता है, सब लोग अश्लील बोलते हैं। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि वो बोलते हैं, अभियंता जी बोलते हैं। अभियंता जी की मैं बहुत रिस्पेक्ट करती हूँ और करती रहूँगी, क्योंकि उनके ही चलते लोगों ने मुझे पहचान मिली है लोगों से और लोगों ने मुझे जानना स्टार्ट किया है।
हम्म।
तो मैं ऐसा नहीं कहूँगी कि वो अश्लील बोलते हैं, वो अश्लील इसलिए बोलते हैं ताकि आपके चेहरे पे हंसी रहे, इसीलिए वो बोलते हैं।
अच्छा, इसलिए बोलते हैं।
जी।
आप भी आप भी उसमें हाँ में हाँ मिला देती हैं।
जी।
अच्छा एक बात पूछूंगी रानी, अ, पूछना चाहूँगा रानी, अ, अ, हर लड़की का एक ख्वाब होता है कि मेरा सैया हो, मेरा एक हमसफ़र हो, तो क्या रानी के भी अ, कोई हमसफ़र है या अ, कोई है बॉयफ्रेंड वगैरह?
अभी तो नहीं है, लेकिन जब आएगा तो।
ऐसे ही सब लड़कियां कहती है कि नहीं है और सबका होता है।
नहीं, अभी तो फिलहाल <laughs> अभी तो फ़िलहाल करियर पे ध्यान देना है और आप
हंसी से ऐसा लग रहा है कि है। करियर के साथ साथ बॉयफ्रेंड भी ज़रूरी है,
नहीं, ऐसी बात नहीं है।
लेकिन हमको तो लग रहा है कि है।
मुंबई वाली लड़कियां इंडिपेंडेंट रहती है, उनको इंडिपेंडेंट रहना पसंद है, सिंगल पर्सन रहना पसंद है, ऐसा
सिंगल से जीवन नहीं चलता है।
वो आगे का आगे देखा जाएगा। <laughs>
अच्छा रानी, क्या कहिएगा, अब तो बहुत आप वायरल हो चुकी हैं, काफ़ी बिहार में के लोग जो दर्शक हैं आपको पसंद भी कर रहे हैं, अ, दर्शकों से क्या कहना चाहिएगा?
दर्शकों से यही कहूँगी कि जो लोग मेरा वीडियो और मेरा मुझे सपोर्टिंग करते हैं उन लोग को मैं धन्यवाद दिल से कहना चाहूँगी कि आप लोग ऐसे ही हंसते मुस्कुराते और मेरे साथ रहें और बस और कुछ नहीं चाहती हूँ आप लोग से, बस आप लोग का सपोर्ट और प्यार चाहिए और फिर तो भगवान ऊपर वाले देख रहे हैं, आगे बढ़ाते रहेंगे ऐसे ही।
अच्छा रानी, ये आखिरी मेरा एक सवाल रहेगा, उन उन लोगों से क्या कहना चाहेगी जो ऑर्केस्ट्रा में आती है, कई ऐसे मजबूरियां होती हैं लेकिन वो ऑर्केस्ट्रा की बन के ही रह जाती है, तो ऐसा नहीं ना है कि रानी भी ऑर्केस्ट्रा की बन के रह जाए आ, वो जो उनका मकसद है जो मंजिल है वो ना मिल पाए।
जो लड़कियाँ आती हैं उनके मन की या उनके बैकग्राउंड की बात तो हम बता नहीं सकते, लेकिन मैं अपनी बता सकती हूँ कि हाँ, मैं जो करना चाहती हूँ आगे वो तो मैं कर पे करके ही रहूँगी। और रही बात ऑर्केस्ट्रा की ही बन के नहीं, मैं चाहूँगी कि मैं इससे आगे भी जाऊँ, शूटिंग करूँ या एल्बम्स करूँ या अलग-अलग फील्ड में भी जाऊँ, स्टेज शो करूँ, लेकिन ये है कि मैं जो करूँगी अच्छा ही करूँगी और आप लोग के दिल में ऐसे ही बस के रहूँगी, बस और कुछ नहीं चाहिए।